नमस्कार साथियों, Daily India Current Affairs के सेशन में आपका स्वागत है। आज का सेशन रहेगा साथियों 31 August 2024 India Current Affairs का। इस सेशन के अंदर साथियों जितने ही महत्वपूर्ण प्रश्न India Current Affairs के बने हैं वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। साथ ही उन प्रश्नों से जुड़े हुए जो महत्वपूर्ण तथ्य आपसे पूछे जा सकते हैं साथियों, उस पर भी मैं आपके साथ जानकारी साझा करूंगा। सेशन आपको पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। जुड़े रहिएगा Infusion Notes से और आपको इस सेशन की जो पीडीएफ है साथियों वो Infusion Notes के टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। सेशन की शुरुआत करेंगे साथियों, और व्हाट्सएप पर भी है जो आपको इस सेशन की पीडीएफ है मिल जाएगी। आज के दिन का पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है साथियों, अगस्त 2024 में जारी हुरुन इंडिया रिच लिस्ट के अनुसार भारत के सबसे अमीर व्यक्ति कौन बने हैं? तो गौतम अडानी जी। इसमें पहली बार भारत के साथियों 300 से ज़्यादा अरबपतियों को शामिल किया गया था, जिसके अंदर साथियों गौतम अडानी मुकेश अंबानी को पीछे छोड़ते हुए देश के सबसे अमीर व्यक्ति बन चुके हैं। इनकी कुल संपत्ति 11.6 लाख करोड़ रुपए से ज़्यादा हो गई है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, सीधा का सीधा पूछेगा कि अगस्त 2024 में जारी हुरुन इंडिया रिच लिस्ट के अनुसार भारत के सबसे अमीर व्यक्ति कौन बने हैं? तो आपका आंसर हो जाएगा गौतम अडानी जी बने हैं। और साथियों इन्होंने किसको पछाड़ा है? तो जियो के प्रमुख कौन है? मुकेश अंबानी जी को इन्होंने पछाड़ा है और उनकी कुल संपत्ति 11.9 लाख करोड़ रुपए से ज्यादा हो गई है। तो मोस्ट इंपोर्टेंट साथियों आज के दिन का ये क्वेश्चन है रहेगा और आपसे सीधा का सीधा पूछा जाएगा। आगे बात करेंगे साथियों अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि सीआईएसएफ का नया डीजी है जो किसे नियुक्त किया गया है? तो आंसर आपका रहेगा आर एस भाटी को। ये मोस्ट इंपोर्टेंट साथियों क्वेश्चन है रहने वाला है और आपसे सीधा का सीधा है जो पूछा जा सकता है कि सीआईएसएफ का नया डीजी है जो किसे नियुक्त किया गया है, तो आपका आंसर हो जाएगा साथियों आर एस भाटी को। आर एस भाटी कौन है साथियों? सीनियर आईपीएस अधिकारी आर एस भाटी को सीआईएसएफ का एक नया सीआईएसएफ का नया महानिदेशक है बनाया गया है। वह बिहार के अंडर के आईपीएस अधिकारी हैं। यानी साथियों जो आर एस भाटी हैं ये बिहार के अंडर के आईपीएस अधिकारी हैं। इंपॉर्टेंट रहेगा। कल हमने पढ़ा था साथियों Railway बोर्ड का अध्यक्ष और सीईओ किसे नियुक्त किया गया था, तो उसका आंसर था सतीश कुमार जी को। इसके अलावा राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड का महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया? बी श्रीनिवासन को। और सीआईएसएफ का नया डीजी किसे नियुक्त किया गया है? आर एस भाटी को। दोनों चीजें, तीनों चीजें साथियों इंपॉर्टेंट रहेगी। Railway बोर्ड का अध्यक्ष और सीईओ और राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड का महानिदेशक और हाल ही के अंदर साथियों सीआईएसएफ का नया डीजी है जो आर एस भाटी को नियुक्त किया गया है। इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है रहेगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि केंद्रीय मंत्रिमंडल ने पूर्वोत्तर राज्य में जल विद्युत परियोजना के लिए कितने करोड़ रुपए मंजूर किए हैं? तो आंसर हो जाएगा इकतालीस सौ छत्तीस करोड़ रुपए हैं जो साथियों मंजूर किए हैं। केंद्रीय मंत्रिमंडल के द्वारा साथियों हाल ही के अंदर जो पूर्वोत्तर राज्य हैं उनके अंदर जल विद्युत परियोजना के विकसित के लिए जो साथियों है जो केंद्रीय जल विद्युत परियोजना के लिए इकतीस सौ छत्तीस करोड़ रुपए हैं जो मंजूर किए गए हैं। आठ वर्षों में साथियों यहाँ पर पंद्रह हजार मेगावाट क्षमता वाली जल विद्युत परियोजना के विकास के लिए है जो साथियों इकतालीस सौ छत्तीस करोड़ रुपए हैं जो मंजूर किए गए हैं। इसके अलावा साथियों बारह औद्योगिक है जो स्मार्ट सिटी भी है जो स्मार्ट सिटी है जो विकसित की जाएगी। दस राज्यों के अंदर साथियों बारह स्मार्ट सिटी है जो विकसित की जाएगी, इसकी भी घोषणा है जो साथियों की जा चुकी है। ये दोनों चीजें आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है रहने वाली है, सीधा का सीधा आपसे पूछा जा सकता है साथियों, इंपॉर्टेंट मान के चलेगा इस क्वेश्चन को। और जो साथियों दस राज्य के अंदर बारह स्मार्ट सिटी यानी औद्योगिक जो गलियारे होंगे उनको विकसित किया जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि हाल ही में एक ट्रिलियन डॉलर मार्केट कैप हासिल करने वाली नॉन टेक कंपनी कौन सी बनी है? तो आंसर आपका रहेगा बर्कशायर हैथवे। दुनिया के दिग्गज निवेशक वॉरेन बफे का जलवा और बढ़ता ही जा रहा है। उनकी कंपनी बर्कशायर हैथवे ने दुनिया की पहली one trillion dollar non tech company बनने का इतिहास रच दिया। कंपनी का जो मार्केट कैप है साथियों वो पहली बार इस माइलस्टोन के पार गया है। कंपनी के शेयर जीरो पॉइंट आठ फीसदी हैं जो ऊपर गए हैं, जिसके चलते बर्कशायर हैथवे एक ट्रिलियन डॉलर की कंपनी बन गई है। तो इंपॉर्टेंट है कि हाल ही में एक ट्रिलियन डॉलर मार्केट कैप हासिल करने वाली नॉन टेक कंपनी कौन सी बनी है? तो आंसर हो जाएगा बर्कशायर हैथवे बनी है। मोस्ट इंपॉर्टेंट साथियों मान के चलिएगा और आपसे सीधा का सीधा है जो पूछा जाएगा। इसके निदेशक कौन है साथियों? दुनिया के दिग्गज निवेशक कौन है? वॉरेन बफे हैं। ये भी आपको याद रखना है, अगर इनका नाम पूछा जाए तो वॉरेन बफे है जो इनका नाम है। आगे बात करेंगे अगले क्वेश्चन के साथियों। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि हाल ही के अंदर आपसे पूछा गया है कि हाल ही के अंदर राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल किस देश की यात्रा पर गए हैं? किस देश की यात्रा पर गए हैं? तो आंसर है श्रीलंका। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल साथियों दो दिन की श्रीलंका की यात्रा पर गए हैं। मीडिया खबरों के अनुसार श्री डोभाल कोलंबो सुरक्षा सम्मेलन में व्यक्त किए गए विचारों की है जो समीक्षा करेंगे। भारत, श्रीलंका और मालदीव के प्रयासों से कोलंबो सुरक्षा सम्मेलन के क्षेत्रीय सम्मेलन की क्षेत्रीय शुरुआत है जो की गई है। इस समूह का उद्देश्य हिंद इस समूह का उद्देश्य हिंद महासागर क्षेत्र को सकुशल, सुरक्षित और स्थिर बनाना है। इस समूह में भारत की नेतृत्व की भूमिका है जो महत्वपूर्ण रहेगी। तो इंपॉर्टेंट है कि राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल हाल ही के अंदर किस देश की यात्रा पर गए हुए हैं? तो आपका आंसर हो जाएगा साथियों श्रीलंका की यात्रा पर है जो गए हुए हैं। कौन? अजीत डोभाल। इंपॉर्टेंट ये रहेगा क्वेश्चन आपके लिए।
अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि हाल ही में अनुभव पुरस्कार किसके द्वारा प्रदान किए गए? तो आंसर हो जाएगा पेंशन और पेंशन भोगी कल्याण विभाग के द्वारा। हाल ही में अनुभव पुरस्कार किसके द्वारा प्रदान किए गए? पेंशन और पेंशन भोगी कल्याण विभाग के द्वारा। केंद्र सरकार के कर्मचारियों द्वारा उनकी सेवा के दौरान किए गए योगदान को सम्मान देने के उद्देश्य से साथियों पेंशन एवं पेंशन भोगी कल्याण विभाग ने सातवें अनुभव पुरस्कार समारोह का आयोजन किया है। तो इंपॉर्टेंट रहेगा कि हाल ही में अनुभव पुरस्कार किसके द्वारा प्रदान किए गए? पेंशन और पेंशन भोगी कल्याण विभाग के द्वारा। केंद्र सरकार के कर्मचारियों के द्वारा साथियों उनकी सेवा के दौरान किए गए योगदान को सम्मान देने के उद्देश्य से पेंशन एवं पेंशन भोगी जो कल्याण विभाग है उसके द्वारा साथियों ये अनुभव पुरस्कार हैं जो प्रदान किए गए हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि सी डेक तिरुवनंतपुरम टेक्नो पार्क परिसर में मॉडल स्वदेशी इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग स्टेशन का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है? तो आपका आंसर हो जाएगा एस कृष्णन के द्वारा किया गया है। किसके द्वारा? एस कृष्णन के द्वारा। इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के सचिव श्री एस कृष्णन ने साथियों C DAC Thiruvananthapuram techno park परिसर में मॉडल स्वदेशी इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग स्टेशन का है जो उद्घाटन किया। ये आपको याद रखना है कि C DAC Thiruvananthapuram techno park परिसर में मॉडल स्वदेशी इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग स्टेशन का उद्घाटन किसने किया? एस कृष्णन के द्वारा है जो साथियों किया गया था। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है रहेगा। ये कौन है साथियों? ये सचिव है श्री एस कृष्णन, इसके इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के, इनके द्वारा है जो साथियों इसका उद्घाटन किया गया है। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में Indian chamber of commerce Kolkata ने किसे भारत के सर्वोच्च लघु वित्त बैंक का पुरस्कार दिया? तो जन स्मॉल फाइनेंस बैंक के द्वारा को दिया गया है कि Indian chamber of commerce Kolkata ने किसे भारत के सर्वोच्च लघु वित्त बैंक का पुरस्कार दिया? जन स्मॉल फाइनेंस बैंक को दिया गया है। साथियों ये सीधा का सीधा क्वेश्चन आपको याद रखना है। आपसे पूछा जा सकता है कि Indian chamber of commerce Kolkata ने किसे भारत के सर्वोच्च लघु वित्त बैंक का पुरस्कार दिया? तो आंसर हो जाएगा जन स्मॉल फाइनेंस बैंक को दिया है। इंपॉर्टेंट रहेगा। ईरान सरकार द्वारा पहली बार नियुक्त हुई महिला सरकारी प्रवक्ता कौन बनी है? फतेह है मोहजेरानी। कौन बनी है? फतेह में है मोहजेरानी। फतेह में मोहजेरानी को मसूद पेज़ेश्कियान शासन का सरकारी प्रवक्ता नियुक्त किया गया है। चौपन वर्षीय मोहजेरानी एडिनबर्ग से बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में डायरेक्टेड की हुई है। तो इंपॉर्टेंट रहेगा कि ईरान सरकार के द्वारा पहली बार नियुक्त हुई महिला सरकारी प्रवक्ता कौन बनी है? फतेह है मोहजेरानी बनी है। तो ये आपको याद रखना है, आपसे पूछा जा सकता है। इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है रहने वाला है। यानी इनके साथियों जो एडिनबर्ग में बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में ये डायरेक्टरेट की हुई है, तो इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जा सकता है।
अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि सैफ अंडर ट्वेंटी चैंपियनशिप किसने जीती, तो आंसर हो जाएगा बांग्लादेश के द्वारा। बांग्लादेश की टीम ने सैफ दक्षिणी एशियाई फुटबॉल महासंघ अंडर बीस चैंपियनशिप फुटबॉल टूर्नामेंट का खिताब जीत लिया। यह पहली बार है कि बांग्लादेश ने साथियों यह चैंपियनशिप जीती है। और किसको हराकर साथियों, तो नेपाल को हराकर बांग्लादेश के द्वारा साथियों ये चैंपियनशिप अपने नाम की गई थी। और इस प्रतियोगिता में साथियों नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका, भारत, मालदीव और भूटान ने है जो भाग लिया था। और इसका होस्ट कौन था, अगर आपसे पूछे कि इसका आयोजन कहाँ पर किया गया था, तो नेपाल के अंदर है जो साथियों इसका आयोजन किया गया था। और उसके अंदर साथियों चैंपियन कौन बना है, तो आपका आंसर हो जाएगा बांग्लादेश इसके अंदर है चैंपियन बना। और पहली बार है साथियों जब बांग्लादेश इसके अंदर है विजेता बना और उपविजेता है जो नेपाल रहा है। पेरिस पैरालंपिक की बात करें तो साथियों भारत की जो राजस्थान की रहने वाली है अवनी लेखरा, उसने साथियों 10 मीटर की जो एस एस वन की कैटेगरी है उसके अंदर है जो साथियों स्वर्ण जीता है। इसके अलावा साथियों जो मोना अग्रवाल है उन्होंने भी है जो साथियों कांस्य पदक है जीत लिया है। ये दोनों चीजें इंपॉर्टेंट है इसलिए है साथियों कि आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि किसने जीता, तो आंसर हो जाएगा अवनी लेखरा ने, यानी इन्होंने पहली बार साथियों ये खिताब है जो अपने नाम में पहला गोल्ड है जो जीता है। पेरिस पैरालंपिक 2024 का पहला गोल्ड है जो अवनी लेखरा ने जीता है। तो ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है रहने वाला है। इसके अलावा मोना अग्रवाल ने है जो साथियों कौन सा कांस्य पदक इन्होंने अपने नाम में कर लिया है। तो ये दोनों चीजें साथियों काफी इंपॉर्टेंट है रहने वाली है और आपसे सीधा का सीधा है जो पूछा जा सकता है। तो सेशन आपको पसंद आया है तो साथियों इसे लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा। कम समय में क्वालिटी कंटेंट के लिए जुड़े रहिएगा Infusion Notes से। मिलेंगे साथियों अगले सेशन के लिए, तब तक जुड़े रहिएगा और Infusion Notes के ऐप को जरूर डाउनलोड कीजिएगा। वहाँ पर आपको साथियों दिल्ली, यूपी, बिहार, हरियाणा का भी Current Affairs है जो पीडीएफ के रूप में मिलता रहेगा। मिलेंगे अगले सेशन के लिए, तब तक धन्यवाद।